पीसा की प्रसिद्ध मीनार इटली में है, जिसे leaning tower of pisa भी कहा जाता है। पिसा की मीनार का निर्माण 1173 में शुरू हुआ था और 200 वर्षों तक इसके निर्माण का कार्य चलता रहा। टॉमासो पिसानो ने सन 1399 में इस टावर का काम पूरा किया। आठ मंजिलों वाली इस मीनार की जब तीन मंजिल ही बनी थी, तभी से इस मीनार में झुकाव होने लगा था। इसकी नींव बनाने में एक विशेष प्रकार की मुलायम मिट्टी का उपयोग किया गया था, जिस कारण ये मीनार झुक गई थी और अब तक झुकी हुई है। आश्चर्य की बात यह है कि पीसा की मीनार झुकी होने के बावजूद आज तक गिरी नहीं है। यहाँ तक कि भूकंप का भी इस मीनार पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। इस मीनार ने 1280 के बाद कई शक्तिशाली भूकंप झेले हैं, लेकिन इसके बावजूद वह खड़ी है। ये कैसे आज भी वैसे ही खड़ी है, इसका वैज्ञानिकों ने अध्ययन किया था। और अध्ययन के बाद वैज्ञानिकों का कहना है कि इसके पीछे की वजह है इसकी नींव में डाली गई नरम मिट्टी। वैज्ञानिकों ने रहस्य का खुलासा करते हुए बताया था कि पाँच डिग्री के खतरनाक कोण तक झुकी होने के बावजूद मीनार को कैसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। सोलह इंजीनियर्स के रिसर्च ग्रुप ने पता लगाया और बताया कि इस मीनार के खड़े रहने के लिए इसकी नींव में डाली गई मिट्टी जिम्मेदार है, जिसने जमीन के नीचे हुई गतिविधि के कारण मीनार पर प्रभाव डाला। इस मीनार के झुकी होने के कारण ऐसी आशंका बनी रहती है कि इसे गंभीर नुकसान पहुंच सकता है या फिर भूकंप आने पर इसका बड़ा नुकसान होगा। हालांकि इस क्षेत्र में वर्ष 1280 के बाद चार बार शक्तिशाली भूकंप आए, लेकिन उसके बावजूद मीनार का बाल भी बांका नहीं हुआ। उपलब्ध भूकंपीय, भूतकनीकी और ढांचागत डेटा का अध्ययन करने के बाद इंजीनियर्स ग्रुप ने इसके रहस्य से पर्दा उठाया था। वैज्ञानिकों ने बताया था कि इसकी नींव में डाली गई मिट्टी ने जमीन के नीचे हुई गतिविधि के कारण मीनार में हुई गतिविधि पर प्रभाव डाला। इस प्रक्रिया को डायनामिक सॉयल स्ट्रक्चर इंटरेक्शन कहा जाता है। रिसर्च ग्रुप में ब्रिटेन के ब्रिस्टल यूनिवर्सिटी के इंजीनियर्स भी शामिल थे। उनका कहना था कि मीनार की ऊंचाई और कठोरता के साथ साथ नींव में डाली गई मिट्टी की कोमलता से भूकंप आने पर यह हिलती नहीं है और यही इसके बचे रहने की मुख्य वजह है। 1990 में इसकी ढलान 5.5 डिग्री तक पहुंच गई। इसके स्थायित्व के लिए उन्नीस सौ तिरानवे और 2001 के बीच मरम्मत का कार्य चला, जिसने इसके झुकाव को 3.97 डिग्री तक कम किया। वे इसको एकदम सीधा आकार भी दे सकते थे, किंतु तब इसकी लोकप्रियता खो जाती जिस विशेषता के कारण यह जगत प्रसिद्ध है।